तो अभी आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट के बारे में, ठीक है। स्पेशली हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट है इन टर्म्स ऑफ केमिस्ट्री, ठीक है। तो इसको समझना है हमें, लेकिन ये समझने के लिए ना हमें कुछ बेसिक चीज़ें, क्योंकि देखो हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट को समझाने समझाते वक्त मैं क्या करूँगा, कुछ कुछ चीज़ें यूज़ करूँगा जो अगर मैं आपको अगर आपको पता है, मुझे बहुत पता है कि बहुत लोगों को पता है, बट मैं ऐसे सोच के बना रहा हूँ ताकि आपको कुछ भी बताना नहीं है और मैं बेसिक से चीज़ों को समझा रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें आएंगे और जो आपको सिखाऊंगा वो आपको शायद पता नहीं है, ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो ऐसी चीज़ें आएंगे ये हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट सिखा सिखाते वक्त, क्योंकि मैं छोटी सी छोटी चीज़ों को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। तो इसीलिए इसको समझने से पहले हमें कुछ और टॉपिक समझना है जो मैंने बताया था बेसिक में कि ये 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 टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वो टॉपिक तब लास्ट में डिस्कस करने वाला था मैं, मैं लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि कि एज हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट में उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं उससे पहले ही क्यों ना डिस्कस कर दूँ हाइपर कॉन्जुगेटिव इफेक्ट के अंदर ही, है ना। तो इसको अभी फ़िलहाल के लिए हम रखते हैं, और या फिर इसके अंदर ही रख सकते हो, बट अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको क्या करता हूँ, थोड़ा ईजीली ट्राई करते हैं, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले होंगे पहले हाइब्रिडाइजेशन इफेक्ट, और in terms of easily it's just hybridization organic chemistry में, ठीक है। तो आपको पता है what is hybridization, hybridization होती क्या है? तो आप बोलोगे S P two hybridization, S P three hybridization, S P three D hybridization, S P hybridization. तो मैं लिख रहा हूँ S P three, S P two, S P, ठीक है, ये तीनों रहने दो अभी फिलहाल के लिए, क्योंकि हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में इन तीनों की अभी ज़रूरत है, ठीक है। तो S P three, S P two, S P हो है क्या चीज़, एस पी थ्री क्यों है, एस पी टू क्यों है, एस पी क्यों है, राइट। तो एस और पी आपको पता है ऑलरेडी, एस एक ऑर्बिटल होता है और पी भी एक ऑर्बिटल होता है। एस का कितने पार्ट होता है, एस एक ही पार्ट होता है, पी का तीन पार्ट होता है, P X, P Y, P Z. That means simple way में बता रहा हूँ मैं, जब एस पूरा पी एक्स, पी वाई और पी जेड के साथ कोऑर्डिनेट करेगा, मतलब मिक्सड अप होगा, तब एक एस तीन पी बन गया एस पी थ्री, सिंपल लॉजिक, ठीक है। ये मैं बस बेसिक चीज़ों को समझाने के लिए समझा रहा हूँ, ये एक्चुअली क्वांटम मैकेनिकल चीज़ें हैं, इक्वेशन के थ्रू समझाना है आपको, ठीक है। बट मैं बेसिक अगर बताऊँ तो यही है। एस पी टू में क्या है, कोई भी दो और इसमें से कोई भी दो चीज़ों, दोनों पी एक्स और पी वाई या वाई जेड, इसके साथ ऐसे इसका ओवरलैपिंग होंगी।
ठीक है, मिक्सड अप होंगे, और पी, एस पी में बस एक के साथ ओवरलैप होंगे, ठीक है। तो ये डिटेल्स में अगर जानना है तो क्वांटम मैकेनिक्स सीखना है, वो जो, अ, एम एस सी में आप करोगे, जिसके लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, वहाँ पे जाके आप करोगे तो दिक्कत कुछ नहीं है, राइट। तो आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आ गई होंगी कि S P three, S P three, S P two, S P क्या होती है। अब मैं एग्जाम्पल देके समझा देता हूँ ताकि और चीज़ें और क्लियर हो। तो मान लो एक सी है, कार्बन एटम है, उसके साथ एक हाइड्रोजन का बॉन्ड है, तो कार्बन का वैलेंसी कितने है, चार फ्रॉम कोवैलेंसी, और सी एच बॉन्ड जो है वो ये एक कोवैलेंट बॉन्ड है, राइट। अब जब कार्बन का हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स देखेंगे, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, one s two, two s two, two p two. Hydrogen का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, वन एस वन। तो कार्बन का वैलेंस ऑर्बिटल क्या है, P orbital, valence orbital, right. और हाइड्रोजन का क्या है, एस वैलेंस ऑर्बिटल। अब जब एस और पी में इंटर, अ, कोऑर्डिनेशन होगा, दैट मीन्स एस और पी के साथ पी मिक्सड अप होगा, तो क्या निकलेगा, एस पी समथिंग ऑर्बिटल। तो S P, S P three हो सकता है, एस पी टू हो सकता है, एस पी हो सकता है। अब हम, अब हम कैसे डिसाइड करेंगे कि एस पी थ्री होगा या एस पी टू होगा या एस पी होगा? अब हम कैसे इसको डिसाइड करें कि कौन सा करेक्ट होगा हाइब्रिडेशन, यही देखना है ना। ऐसा, ऐसे मैं आपको सिखा दूंगा कि स्ट्रक्चर देखोगे और बता दोगे इस एटम में ये हाइब्रिडेशन, इस एटम में ये हाइब्रिडेशन, इस एटम में ये हाइब्रिडेशन है, ठीक है। तो इससे पहले मैं स्टार्ट करूँ वो, उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ कि हाइब्रिडेशन होती क्या है। देखो हाइब्रिडेशन बस हमें कंसिडर करना है सिग्मा बॉन्ड से, okay. Sigma bond participates in hybridization, ठीक है। देखो मैं जो लिख रहा हूँ ना, मेरे साथ साथ लिखो, प्रैक्टिस करो, मैं बार बार बता रहा हूँ, प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस एक बार हो रहा है, बाद में जब पढ़ोगे या फिर इस pdf को देखोगे जल्दी याद आएंगी, ठीक है। तो प्रैक्टिस करो मेरे साथ, तो लिखो। तो याद रखना, sigma bond participates in hybridization और pi bond does not participate in hybridization. इसको याद रख लेना एकदम, ठीक है, इसको एकदम छप लेना दिमाग में। पाई वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए भी ट्रू है, फिजिकल केमिस्ट्री के लिए भी ट्रू है और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए भी ट्रू है। Pi bond doesn't participate in hybridization, okay, only sigma bond participates in hybridization, pi bond doesn't participate in hybridization, right. अब जब सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड हमें कैसे डिसाइड होगा, कैसे डिसाइड करेंगे, तो आपको ये पता है कि जो सिंगल बॉन्ड, अगर दोनों एटम के बीच में सिंगल बॉन्ड है वो क्या होता है, सिग्मा बॉन्ड। अगर मल्टीपल बॉन्ड है तो क्या होता है, एक बॉन्ड सिग्मा, दूसरा बॉन्ड क्या, पाई, राइट। और अगर तीन बॉन्ड होगा, ए ट्रिपल बॉन्ड बी, एक बॉन्ड होगा सिग्मा, बाकी दोनों पाई पाई, राइट। तो ऐसे काम करता है सिस्टम सिग्मा पाई। लेकिन हमें बस सिग्मा बॉन्ड को देखना है। दैट मीन्स अगर हमें इस सिस्टम को देखना है तो हमें कितने बॉन्ड्स को, बॉन्ड्स के तरफ देखना है, एक बॉन्ड्स, राइट, क्योंकि एक ही सिग्मा है, दूसरे को देखना भी नहीं है हमें। सिमिलरली इसमें कितने बॉन्ड्स को देखना है हमें ए और बी के बीच में, अगर जब हम काउंट करेंगे नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड ही तो पार्टिसिपेट करेगा ना हाइब्रिडाइजेशन में, तो हमें एक ही बॉन्ड को देखना है, बाकी दोनों को छोड़ देना है कि वो पाई है भाई, तू भाग यहाँ से, तुझे नहीं देखना मुझे, तू अच्छा नहीं है मेरे लिए, ठीक है, यू आर नॉट गुड। तो हमें बस सिग्मा को देखना है, पाई को नहीं देखना, याद रखना इसको। बस एक एक यहाँ पे भी एक बॉन्ड देखना है, यहाँ पे भी एक को देखना है, यहाँ पे भी एक को देखना, एक को काउंट करना है, ठीक है, during counting of number of sigma bonds, okay. तो अगर एक बार काउंट कर लिए तो हाइब्रिडाइजेशन किसी भी एटम के लिए, कोई भी सिस्टम में, पॉलीएटॉमिक सिस्टम में किसी भी एटम का हाइब्रिडाइजेशन आप ऐसे ही चुटकी में निकल सकते हो, ठीक है। वो कैसे, देखो मैं समझा देता हूँ। जनरली मैंने यहाँ पे ऑलरेडी समझा दिया कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में ये कार्बन का पी ऑर्बिटल और हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो एस और पी का मिक्सिंग होकर S P three, S P two और एस पी कैसे होगा वो हमें डिसाइड करना है, राइट। लेकिन मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा, ओके, जिस शॉर्टकट से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, ओके। तो वो शॉर्टकट ये है कि मान लो एक एटम है, कार्बन एटम है, इसके साथ चार बॉन्ड अटैच्ड है, ठीक है, और चार सिग्मा बॉन्ड अटैच्ड है, okay, H H H H, okay, चार सिग्मा बॉन्ड अटैच्ड, राइट। यहाँ पे पाई बॉन्ड का चक्कर नहीं है क्योंकि अलग अलग सिंगल सिंगल बॉन्ड है हर जगह। तो चार बॉन्ड, और हमें क्या करना है, हमेशा एस पी थ्री ढूंढना है, एस पी ढूंढना है, एस पी टू ढूंढना है और एस पी ढूंढना है। देखो शॉर्टकट है ये, ठीक है। तो अगर चार बॉन्ड टोटल होंगे तो ऐसे देखना इसको, सिस्टम को, एस मतलब एक, पी मतलब तीन, तो वन प्लस थ्री कितने होते हैं, यहाँ से क्या मिलता है हमें, वन सेकेंड, यहाँ से क्या मिलता है हमें, one S plus three P, that means four, right. और एक एस और तीन P, that gives S P three, right. देखो तो मतलब फोर सिग्मा बॉन्ड अगर होंगे सिस्टम में तो कौन सा हाइब्रिडेशन मिलेंगे हमें, एक एटम के चारी तरफ, एक पार्टिकुलर एटम के चारी तरफ, चारी तरफ अगर फोर सिग्मा बॉन्ड होंगे तो हमें मिलेंगे S P three hybridisation, okay, मिल गया ना। अब सिमिलरली अगर एक एटम के चारी तरफ एस मतलब क्या होता है यहाँ पे, वन एस और टू पी, राइट। एक एस ऑर्बिटल और दो पी ऑर्बिटल, टोटल कितने होते हैं? One plus two, that is one plus two, that is three. तो three bond, three sigma bond, ये होता है S P two hybridisation. S P three के केस में फोर सिग्मा बॉन्ड देखना है एक एटम के चारों तरफ, एक एटम से कनेक्टेड, ठीक है। एस पी में सिमिलरली टू सिग्मा बॉन्ड देखना है, सिस्टम ढूंढना है ऐसे। अगर एक एटम के चारों तरफ सराउंड करके, एक एटम को सराउंड करके चार सिग्मा बॉन्ड है, then एस पी थ्री क्या होगा? S P three. तो यहाँ पे कितने सिग्मा बॉन्ड है? यहाँ पे वन टू थ्री फोर, चार सिग्मा बॉन्ड है। That, that is why carbon will have S P three hybridization, correct? समझ में आया? सिमिलरली मैं एक और छोटा सा बड़ा करता हूँ सिस्टम को। मान लो सी डबल बॉन्ड सी, चलो कलर चेंज कर लेता हूँ, okay, C double bond C, यहाँ पे मैं ऐसे कर देता हूँ, सॉरी तो चीज़ नहीं होता, सी एच एच एच, यहाँ पे एच। मैं सिस्टम को तोड़ के एकदम ब्रेक करके लिख रहा हूँ, एग्जाम में ऐसे ब्रेक करा हुआ नहीं रहेगा तो आप ब्रेक कर लेना पहले, ठीक है, वो भी मैं करवा रहा हूँ, अभी थोड़ी देर रुक जाऊँ। तो ये सिस्टम अगर रहेगा तो हमें इस कार्बन का, जिसको जिसको मैं मार्क करूँगा, उसका, इसका, इसका और इसका, इन तीनों कार्बन एटम का हाइब्रिडाइजेशन निकालना है। तो देखो बहुत सिंपल वे में समझाऊंगा। फर्स्ट, इस एटम के साथ कितने सिग्मा बॉन्ड कनेक्टेड है? One two three four, four sigma bond, that means क्या एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो गया ना। इस एटम के साथ कितने सिग्मा बॉन्ड कनेक्टेड है? वन टू, देखो एक सिग्मा और एक पाई, यहाँ पे एक सिग्मा और एक पाई, पाई को काउंट नहीं करना, बस सिग्मा को, मतलब टू और थ्री कहाँ से कहाँ पे आएगा? थ्री, मतलब तीन, that means S P two, okay. तो सो टू प्लस वन क्या होता है? थ्री होता है, राइट। सिमिलरली इस कार्बन के साथ कितने सिग्मा बॉन्ड होंगे? आ, वन टू और यहाँ पे एक थ्री, क्योंकि एक पाई बॉन्ड है, दैट मीन्स यहाँ पे भी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन मिल गया ना। आप समझ में आया कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे काम करती है? I hope it's done now, right. So इस तरीके से हमें हाइब्रिडाइजेशन निकालनी है सिस्टम में से, ठीक है। अब एक चीज़ मुझे ऐड करने दो यहाँ पे कि जब हम हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं तो हम बोल रहे हैं कि बस sigma bond will participate in hybridisation, into hybridisation, ठीक है। लेकिन पाई बॉन्ड पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ये बात एकदम लिख लो, ओके। यहाँ पे एक और चीज़ है, कोई भी मान लो सिस्टम में लोन पेयर है, वो lone pair works as a sigma bond. Lone pair को भी हाइब्रिडाइजेशन कैलकुलेट करते वक्त लोन पेयर को हम as a sigma bond consider करेंगे, ओके। दैट मीन्स किसी के किसी भी ऑक्सीजन एटम होगा, ठीक है, तो अगर दो लोन पेयर होगा ऐसे इस तरीके से मान लो, और यहाँ पे ऐसे बॉन्ड है, तो कितने हैं, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, सी ले रहा हूँ मैं, ऑक्सीजन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, वन टू एक sigma bond three, that means S P two. बस हमें एक सिग्मा बॉन्ड नहीं देखना, ओके, एक तो पॉसिबल होगा ही नहीं, तो सिग्मा बॉन्ड लोन पेयर को भी हम as a sigma bond consider करेंगे। तो दो चीज़ें, सिग्मा बॉन्ड देखो तो फाइनली हमें मिलता क्या है, एक sigma bond plus lone pair, ये दोनों देख के, ये दोनों नंबर काउंट करके S P three, S P two और एस पी हाइब्रिडेशन वो हमें देखना है। फोर होगा तो समेशन करके एस पी थ्री, समेशन करके टू होगा तो सॉरी थ्री होगा तो एस पी टू और, और टू होगा तो एस पी। ओके, कैसे आता है वो मैंने समझा दिया आपको। बस एस मतलब एक एस, ठीक है, एक मतलब एक एस, पी मतलब three, one plus three four, four sigma bond four, इसका वैल्यू अगर फोर हुआ तो एस पी थ्री, इसका वैल्यू अगर थ्री हुआ तो एस पी टू, क्योंकि टू प्लस वन थ्री, इसका वैल्यू अगर वन आया, सॉरी इसका वैल्यू अगर टू आया तो एस पी हाइब्रिडेशन। ओके, तो हम सारे एग्जाम्पल समझाएंगे धीरे धीरे, तो इसको हमें देखना है, राइट, तो इसको हमें देखना है। ओके, अब आ जाओ एक छोटा सा एग्जाम्पल्स में, उसके बाद हम Orbital Picture देखेंगे, समझेंगे, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, देख लेना, मैं कुछ करवाऊंगा फिर होमवर्क दूंगा, अब धीरे धीरे करना, बहुत इंटरेस्टिंग होगा। देखो अब जनरली हाइब्रिडाइजेशन तो हमें मिल चुका है, उसको वो किसी किस काम का फिर हाइब्रिडाइजेशन वो हम देखते हैं। जब हम किसी भी एटम के सराउंडिंग, एटम को सराउंडिंग करके डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स एटम्स रहेंगे तो single bond double bond count करके हमें कोरस्पॉन्डिंग हाइब्रिडाइजेशन हमें मिल जाएंगे, राइट। अब हाइब्रिडाइजेशन किस काम का, तो अगर मान लो किसी भी एटम उसके तरफ डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप है तो हम इसको हाइब्रिडाइजेशन निकालेंगे, ओके, इसका हाइब्रिडाइजेशन हम निकालेंगे और वो क्या आएगा, वो आएगा एज ए एस पी एन, ऐसे कुछ वैल्यू आएंगे, राइट। अब इसके ऊपर बेस करके, ये हाइब्रिडाइजेशन के ऊपर बेस करके हमें ये जो डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप है ना, इस ग्रुप का बॉन्ड एंगल हम कैलकुलेट कर सकते हैं।
ओके, जैसे कि sp3 hybridisation होगा तो बॉन्ड एंगल होंगे 109 डिग्री 828 मिनट। अगर sp2 hybridisation होगा 120 डिग्री होगा उस एटम को सराउंड करके टोटल बॉन्ड का एंगल। और अगर sp hybridisation होगा, sp hybridisation 180 degree, मतलब वो सिस्टम लीनियर होगा, राइट। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है Orbital Picture ड्रॉ करने के लिए। और जब आप Orbital Picture ड्रॉ करोगे ना, तब आपको फील होगा हाँ ये एक्चुअल मॉलिक्यूल अब हम ड्रॉ कर रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं एक एक करके organic picture, orbital picture draw करते हैं, ठीक है। तो पहला Orbital Picture जो मैं ड्रॉ करूँगा वो होगा, ठीक है, चलो अब Orbital Picture हेडिंग कर देता हूँ मैं, Orbital Picture, राइट। तो नंबर वन Orbital Picture जो मैं ड्रॉ करूँगा वो होगा ये जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखा था, C H three C H double one C H two. तो सबसा, सबसे पहले वाला काम जो आपको करना है, इसको तोड़ देना है पूरा, ताकि हम हाइब्रिडाइजेशन निकल सके, ठीक है। जैसे सी डबल वन सी, तो एंगल वैंगल कुछ नहीं पता, मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, है ना। तो हमें एंगल तो सही रखना है सिस्टम में, नहीं तो रिपल्शन कितना होगा, अट्रैक्शन कहाँ पे होगा, कैसे रखने से सिस्टम मैक्सिमम स्टेबल होगा, वो हम कैसे देखेंगे, राइट। तो मैंने यहाँ पे बोलना क्या चाह रहा हूँ, देखो ये जो हाइड्रोजन है इसको मैंने सीधा घुमा दिया, इस यहाँ पे रख दिया, यहाँ पे रख दिया, यहाँ पे रख दिया। तो एक्चुअली में क्या असली जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ऐसे ही रहता है क्या, तो कितने एंगल में रहता है वो हाइब्रिडाइजेशन डिसाइड करेगा। तो बेस्ड ऑन that hybridisation हम मॉलिक्यूल्स को ड्रॉ करेंगे और एंड अलोंग विद that हम वैलेंस ऑर्बिटल को कंसीडर करके मॉलिक्यूल ड्रॉ करेंगे। इसीलिए हमने हेडिंग किया कि Orbital Picture क्या है इस मॉलिक्यूल का, ठीक है। चलो ड्रॉ करते हैं। अब यहाँ पे इस सिस्टम के लिए इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, देखो मैं जा नहीं रहा हूँ, one sigma bond, two sigma bond, three sigma bond, that means S P two. इसका क्या होगा, similarly three, one two one two three, S P two. इसका क्या होगा, one two three four, S P three. That means इसके सराउंड, इसको सराउंड करके एंगल कितने होंगे, one hundred nine degree twenty eight minute. इसको सराउंड करके एंगल कितने होंगे, वन ट्वेंटी डिग्री। इसको सराउंड करके वन ट्वेंटी डिग्री। तो अब ड्रॉ करते हैं, तो एंगल निकालने के लिए हमें पहले हाइब्रिडाइजेशन निकालना है, ठीक है। तो चलो मैं इसको क्लीन कर देता हूँ तो फिर ताकि वो आसान रहे। चलो ठीक है। तो फर्स्ट जो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगा जहाँ पे ये वाला, तो इसमें हम इसको हम ऐसे ड्रॉ करते हैं सिस्टम को। तो हमेशा देखो अभी जब ऐसे Orbital Picture से सिस्टम को ड्रॉ करोगे ना, तो हमेशा डबल बॉन्ड से स्टार्ट करना है, ठीक है। तो डबल बॉन्ड क्या होता है, चलो स्टार्ट करते हैं। कार्बन, पहले कार्बन एटम लिखते हैं, ठीक है। तो ये कार्बन एटम मैं फर्स्ट लिख रहा हूँ, ये कार्बन एटम, और फिर ये कार्बन एटम लिखूंगा, सी और ये सी लिख दिया दोनों, ओके। अब बताओ कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन, इसका वैलेंस ऑर्बिटल क्या है, टू पी, मतलब पी, इसका valence orbital two P, that means P. Two किसी काम का नहीं है, बस प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। तो पी ऑर्बिटल दिखता कैसे है, इस तरीके का, राइट। अब जब पी ऑर्बिटल इस तरीके का दिखता है, P X P I S P Z, axis को छोड़ के इस तरीके का ही दिखता है हमेशा। अब जब ये एक पी ऑर्बिटल दूसरे पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप कर रहा है, क्योंकि सी सी बॉन्ड मतलब क्या है, ये पी ऑर्बिटल ये वाला पी ऑर्बिटल का साथ ऐसे ओवरलैप करेगा, ओके। तो तब क्या होता है देखो, इस तरीके से जब ये दोनों ओवरलैप करेगा तब जो मैंने क्या किया, इस तरीके से देखो ड्रॉ किया इस तरीके से, राइट। अब जब दोनों ऐसे ओवरलैप कर रहा है, ये इधर आ रहा है, ये इधर यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ का जो ये वाला जो स्ट्रक लोब होंगे ना, इस लोब का स्ट्रक्चर थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और पीछे वाला जो लोब है इसका स्ट्रक्चर छोटा हो जाएगा, ऐसे इस तरीके से, ठीक है। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर क्या मिलता है हमें, देखो सी इस तरीके का, सी एक और सी ओवरलैप हो गया, ठीक है। हम बस यहाँ पे थोड़ा सा दिखा रहे हैं कि ओवरलैप हो गया। अब ये जो ओवरलैप हमने दिखा दिया है आप यहाँ पे, अब बस इतू सा दिखाना है यहाँ पे, क्योंकि थोड़ा सा बचा हुआ है, एक्चुअल स्ट्रक्चर तो ऐसा है, तो इसको हम चेंज कर रहे हैं किसमें ना, इस तरीके से, ताकि हम दिखा पाए ना पूरा इलेक्ट्रॉन का शिफ्टिंग इस तरफ हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, राइट। तो इस पार्ट को आप दिखा भी सकते हो, इस पार्ट को आप इग्नोर भी कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ इस पार्ट को, ठीक है, या फिर मैं फास्ट सिस्टम के लिए दिखा दूंगा, बट बाकी सिस्टम के लिए मैं इस सेकेंड वाले जो, जो छोटा सा पुच्छी है ना, इसको मैं इग्नोर कर दूंगा, राइट, ओके। तो ओवरलैप दो कार्बन के बीच में ऐसे होता है, ओके। तो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट जो मैंने सिस्टम दिखाया, यहाँ पे क्या है, सी सी डबल बॉन्ड है, तो फर्स्ट सिंगल बॉन्ड ड्रॉ करते हैं, और सी सी मतलब टू पी टू पी ओवरलैप, तो सिंगल बॉन्ड ड्रॉ करते हैं। देखो कार्बन का फर्स्ट ऑर्बिटल ड्रॉ कर दिया मैंने, ओके, और इसका छोटा सा पुच्छी पीछे है, इस कार्बन का भी फर्स्ट ऑर्बिटल मैंने ड्रॉ कर दिया, दोनों का ओवरलैप हो गया इस तरीके से, ओके। इसका भी छोटा सा पुच्छी यहाँ पे, तो हमने ये वाला जो सिस्टम है इसको मैंने ड्रॉ कर लिया, ये सिंगल बॉन्ड ड्रॉ कर लिया दो कार्बन के बीच में, राइट, सिंगल बॉन्ड। अब हमें डबल बॉन्ड ड्रॉ करना है। अब बताओ पाई बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड तो ऐसे होगा, डायरेक्ट ओवरलैप होगा, पाई बॉन्ड का ओवरलैपिंग कैसे होता है? पाई बॉन्ड का ओवरलैपिंग होता है अलग तरीके से, वो कैसे देखो, फर्स्ट पाई बॉन्ड रहेगा, मैं कलर चेंज कर देता हूँ, फर्स्ट पाई बॉन्ड रहेगा ऐसे, सिग्मा बॉन्ड के साथ हमेशा pi bond 90 degree angle form में रहता है, ठीक है। तो अब मैंने इसको ऐसे लिखी लिखा सिस्टम को, मैंने अब ऐसे क्यों लिखा, इस तरीके से क्यों लिखा, क्योंकि मैंने बोला बॉन्ड तो, लोब तो ऐसे ही दिखता है, पी ऑर्बिटल तो ऐसा ही दिखता है, तो यहाँ पे मैंने कार्बन एटम घुसा दिया इस यहाँ पे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है। तो इसका मतलब यही है, बस इसको मैंने इस तरीके से लिखा ताकि हमें, हम मैं बीच में दिखा पाऊँ ना कार्बन एटम यहाँ पे है, राइट। तो ये दोनों सेम ही है, तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ ताकि नीट एंड क्लीन रहे स्लाइड। अब देखो, जब मैंने दो कार्बन एटम के ऊपर यहाँ पे दो कार्बन एटम के ऊपर यहाँ पे ड्रॉ कर दिया सिस्टम को, अब क्या करना है, पाई ऑर्बिटल एज यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो पाई ऑर्बिटल भी तो ओवरलैप कर रहा है ना, तो इन दोनों का ओवरलैपिंग करना है। तो ओवरलैपिंग होता क्या है, देखो ओवरलैपिंग होता है, ये जो ऑर्बिटल ये इसका इसके पास आएगा, ये ऑर्बिटल इसके पास आएगा, ये ऑर्बिटल इसके पास आएगा, ये ऑर्बिटल इसके पास आएगा, तो धीरे धीरे क्या होगा, ऐसे ट्रांसफर होगा, धीरे धीरे होगा। फाइनली क्या होगा, ये ऑर्बिटल इस तरीके से आ जाएगा, ये ऑर्बिटल इस तरीके से आ जाएगा, ये ऑर्बिटल इस तरीके से आ जाएगा, ये ऑर्बिटल इस तरीके से आ जाएगा। तो फाइनली अगर मैं ड्रॉ करूँ पूरे सिस्टम को, तो मैं इसको क्लियर कर दूँ पहले, फिर मैं पूरा ड्रॉ करता हूँ। अगर मैं फाइनली ड्रॉ करूँ पूरे सिस्टम को तो कैसे दिखेगा, ओवरलैप हो गया, इसका भी इस तरफ भी ओवरलैप हो गया, दोनों आके, राइट। तो ये किसकी तरह दिख रहा है एक, राइट, इस तरीके से। तो अच्छे से नोट करना, बनाना। इसीलिए हम जब पाई बॉन्ड को कभी-कभी बनाना बॉन्ड वो बोल, बनाना बॉन्ड भी बोलते हैं, right. Pi bond is is the type of banana bond. तो याद रखना पाई बॉन्ड को हम बनाना बॉन्ड भी बोलते हैं, राइट। अब देखो मुझे इस तरीके से अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो मैं ये प्रैक्टिकली पाई बॉन्ड इस तरीके से रहता है रियल में, ठीक है, थ्री डायमेंशनली इस तरीके से रहता है, एक बनाना की शेप में ही रहता है। थ्री डायमेंशन में सोचो एक मोटा सा बनाना टाइप का ही रहता है, ठीक है। लेकिन अगर हम Orbital Picture जब हम ड्रॉ करेंगे यहाँ पे इस तरीके से Orbital Picture, तब हम इस तरीके से दिखा नहीं सकते सिस्टम को। तो हमें दिखाना है पाई ऑर्बिटल है वो ओवरलैप करेगा इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ओवरलैप करेगा, लेकिन हम उसको इस तरीके से लिखेंगे नहीं। तो किस तरीके से लिखेंगे, देखो मैं इसको रख नहीं रहा हूँ अभी, इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। तो एक काम करता हूँ मैं इस सिस्टम को फिर से मैं उस तरफ ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, और नहीं तो सिलेक्ट कर लेता हूँ एक झटके में। चलो फिर इजी होंगे सब कुछ। इसको कॉपी कर लेता हूँ, अगले स्लाइड में लेके जाके इसको पेस्ट कर देता हूँ।
चलो आ गया ये स्लाइड, ठीक है। तो ये जो सिस्टम है इसको मैं अब क्लियर करके ड्रॉ करता हूँ, क्योंकि ये वाला सिस्टम पहले ही हम मैं समझा चुका हूँ आपको, ये वाला सिस्टम, राइट, कि बनाना बॉन्ड होता है, लेकिन हम एक्चुअली इसका जो Orbital Picture ड्रॉ करते वक्त बनाना बॉन्ड को इस तरीके से नहीं दिखाएंगे, पाई बॉन्ड को पाई बॉन्ड की तरह ही दिखाएंगे। चलो देखते हैं किस तरीके से दिखा, दिखा सकते हैं। ओके, सो नाउ फिर से हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। चलो सी सी ओवरलैपिंग हो रहा है, सी ओवरलैपिंग, ये पच्चीस का गया, ये पच्चीस का गया, ठीक है। अब मैंने क्या बोला था, पाई बॉन्ड हमेशा सिग्मा बॉन्ड से 90 डिग्री एंगल में रहता है, तो सेम प्लेन में ही रहेगा, आईपैड के जो स्क्रीन है उसके ऊपर ही रहेगा, बस ये दोनों ओवरलैप करेगा। और ओवरलैपिंग को बस ऐसे बॉन्ड ऐसे लाइन खींच के दिखाएंगे कि हाँ ये वाला, ये वाला पार्ट ऐसे ओवरलैप कर रहा है, ये वाला पार्ट ऐसे ओवरलैप कर रहा है, ऐसे करीब आएगा और इस तरीके का बॉन्ड फॉर्म करेगा। तो हमें ऐसे दिखाना है ताकि इजीली समझा पाए हम, ठीक है। तो यहाँ पे देखो C C double bond form हो गया, मतलब ये पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया, राइट, डबल बॉन्ड हो गया। अब देखो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन कितना है, S P two, S P two मतलब एंगल कितना है 120 डिग्री, इसका 120 डिग्री, इसका 109 डिग्री 28 मिनट, राइट। तो हमें इस कार्बन के चारों तरफ सराउंड करके 120 डिग्री एंगल बनाना है। तो देखो पाई बॉन्ड का, तो पाई बॉन्ड तो ऐसे बिखर गया ना पूरा, तो पाई बॉन्ड को लेके हमें कुछ नहीं करना, अब सिग्मा बॉन्ड को लेके ही हमें करना है हमेशा। तो एक सिग्मा बॉन्ड जो है वो ये वाला है, तो इसके 120 डिग्री ऐसे हो सकता है, इस तरीके से हो सकता है, इस तरीके का 120 डिग्री होता है ना, या फिर इस तरीके का। तो जो दो हाइड्रोजन ये और ये हाइड्रोजन एटम्स रहेंगे, ये भी तो सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अटैच्ड है कार्बन के साथ, लेकिन कार्बन का जो वैलेंस ऑर्बिटल है वो क्या है, पी ऑर्बिटल। हाइड्रोजन का वैलेंस ऑर्बिटल क्या है, एस ऑर्बिटल। तो एस और पी के बीच में ओवरलैप होगा। पी ऑर्बिटल का शेप कित-, कैसा है, इस तरीके का। एस ऑर्बिटल शेप ऐसे सर्कुलर टाइप के है, मतलब सर्कुलर नहीं है, वो एक थ्री डायमेंशनल है, ठीक है, एक फुटबॉल की तरह है। तो इस दोनों के बीच में हमें ओवरलैप करवाना है, ओवरलैपिंग, राइट। तो देखो किस तरीके से मैं करता हूँ उसको, चलो मैं दूसरा कलर यूज़ करता हूँ। तो ये जो बॉन्ड देखो एंगल 120 है ना, यहाँ पे ये एंगल 120 लगभग है, एग्जैक्ट नहीं है, बस थोड़ा सा करोगे तो चलेगा ये। तो ये वाला जो आ गया, ये वाला कार्बन का पार्ट है, और इसका पुच्छी भी मैं दे देता हूँ छोटा सा, हाइड्रोजन का पुच्छी नहीं रहेगा क्योंकि वो, अ, शेप उसका राउंड जैसे ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बस मैं हाइड्रोजन लिख दूंगा, हो गया ना ओवरलैपिंग। तो यहाँ पे मैं ओवरलैप कर देता हूँ। सिमिलरली 120 डिग्री, एक और 120 डिग्री एंगल पे एक और हाइड्रोजन रहेगा, तो यहाँ पे भी पुच्छी दे दिया मैंने।
नेक्स्ट पिक्चर से पुच्छी नहीं देना, आप अगर आप ड्रॉ करोगे पुच्छी मत देना, बट मैं समझाने के लिए दे रहा हूँ। ओके, अब सिमिलरली देखो तो हमें हमारा ये पार्ट, ये वाला जो पार्ट था <clears throat> ये वाला जो पार्ट था पूरा क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड है, फिर बाकी पार्ट है। अब देखो ये कार्बन, इस कार्बन जो है, ये कार्बन, इसका हाइब्रिड एंगल कितना, हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है, तो मतलब एंगल वन ट्वेंटी है, मतलब इसके साथ भी कुछ सिस्टम इस तरीके से रहेगा। तो इसके साथ दो, एक, एक ये ग्रुप है हाइड्रोजन, दूसरा ये वाला है। ओके, तो इसको भी हम इस तरीके से रखना है हमें। तो मैं क्या करता हूँ, हाइड्रोजन को नीचे रखता हूँ और इसको ऊपर उठा देता हूँ। तो देखो, तो उसको करने के लिए करना क्या है, हमें हाइड्रोजन को नीचे रख देता हूँ मैं, ओवर, ओवरलैपिंग हो गया, ये पुच्छी आ गया मेरा। और ये जो था ये पार्ट, यहाँ पे भी एक पुच्छी दे देता हूँ। देखो अभी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे, यहाँ पे एक मिथाइल ग्रुप है, नॉट हाइड्रोजन है, मतलब इस कार्बन के साथ दूसरे कार्बन का ओवरलैपिंग हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ पे एक गोल करूँगा, मतलब हाइड्रोजन की तरह नहीं कर सकते हम, इस तरीके का करना है हमें, सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करना है, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आसानी रहे ये। चलो चलो मैं इसको छोटा कर देता हूँ थोड़ा सा। तो वन ट्वेंटी एंगल पे ये एक आया इस कार्बन से, दूसरे कार्बन एटम यहाँ पे ये आ गया, तो ये फॉर्म हो गया सिग्मा बॉन्ड। अब नोट करो अच्छे से, अब इस कार्बन के साथ तीन और सिग्मा बॉन्ड अटैच्ड है हाइड्रोजन का। ओके, तो उसका एंगल कितना होगा, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन इस कार्बन का, that means one zero nine degree twenty eight minute. Okay, तो ये एक, एक बॉन्ड हो गया, तो इसके रिस्पेक्ट में वन टू थ्री इस तरीके का होगा, क्योंकि देखो जो मीथेन होता है, मीथ एक कार्बन होता है मीथेन में, इस तरीके का हम ड्रॉ करते हैं थ्री डायमेंशन में, जस्ट दिखाने के लिए, ताकि इन दोनों के एंगल कितने हैं अगर आपको पता है तो one zero nine degree twenty eight minute. Okay, तो इस तरीके से हमें यहाँ पे भी ड्रॉ करना है। तो देखो ये कार्बन हो गया, तो इसका पुच्छी दे दिया मैंने यहाँ पे इस तरीके से, फिर एक और एक हाइड्रोजन इस तरीके से, दूसरा इस तरीके से, तीसरा इस तरीके से आ गया एक हाइड्रोजन, इसका पुच्छी यहाँ पे, इसका पुच्छी यहाँ पे, इसका पुच्छी यहाँ पे, ये हाइड्रोजन यहाँ पे, और यहाँ पे भी एक हाइड्रोजन। ओके, तो यहाँ पे मैंने ओवरलैपिंग कर दिया सबका। ओके, अब देखो, अब वेरीफाई कर लेते फिर से, ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, फॉर्म हो गया। मैंने बोला हमेशा डबल बॉन्ड से स्टार्ट करना, ये पूरा पाई बॉन्ड दिखा दिया। ये कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू मतलब वन ट्वेंटी डिग्री एंगल, देखो वन ट्वेंटी पे दोनों है। ओके, इस कार्बन का S P two one twenty, one twenty पे दोनों है, मतलब ये अगर इसके साथ अगर जो मेन फ्रेमवर्क है सिग्मा बॉन्ड का एंगल कितना है वन, ये भी वन ट्वेंटी है, ये भी वन ट्वेंटी है। ओके, तो अब ये यहाँ से तो ये यहाँ पे आ गया, डन। अब यहाँ पे ये कार्बन आने के बाद इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है, तो इसका एंगल कितना होगा बाकी बॉन्ड के साथ, बाकी सिग्मा बॉन्ड के साथ one hundred nine degree twenty eight minute. देखो वन टू थ्री मतलब लगभग one hundred nine degree twenty eight minute में ही है। एक्चुअली ये थ्री डायमेंशन में है, बट हम यहाँ पे कॉपी में या फिर आईपैड स्क्रीन पे हम थोड़ी थ्री डायमेंशन में ड्रॉ कर सकते हैं, तो बस आइडिया लगा लगा के कर लेना। तो अब समझ में आया कि इसको ड्रॉ कैसे करते हैं। तो मॉलिक्यूल एक्चुअली एग्जिस्ट इस तरीके से करता है। ओके, तो मैं एक और करके दिखाता हूँ, फिर मैं होमवर्क दूंगा आपको, और मेरे Study Material में एटलीस्ट थर्टी तो होंगे ही टोटल Orbital Picture, तो आप एक बार देख लेना, ठीक है। तो मैं एक और कर रहा हूँ एग्जाम्पल। ओके, तो ये समझ में आ गया होगा। चलो दूसरा एग्जाम्पल मैं करके देता हूँ। तो उससे पहले चलो दूसरे एग्जाम्पल में ये चूज़ करता हूँ, S P, S P hybridization choose करूँगा, ठीक है। चलो फिर मैं ये करता हूँ, हम पिक्चर लेंगे ये वाला C H three C triple one C H. तो इसका पहले बताओ इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। सबसे पहले नहीं, सबसे पहले तोड़ो, इसको तोड़ देते हैं पूरी तरीके से। सी एच नहीं, इस तरीके से नहीं, गंदे तरीके से, ताकि कुछ कुछ भी एंगल का पता ना चले। पहले बस सिमेट्रिकल वे में अच्छे से तोड़ दे रहा हूँ, तोड़ रहा हूँ उसको। अब देखो इसका कितना है, अब बताओ, एक बॉन्ड दो बॉन्ड, क्योंकि बाकी दो पाई है, पाई को कंसीडर नहीं करना, एस पी हाइब्रिडाइजेशन। इसका क्या है, वन टू एस पी हाइब्रिडाइजेशन। इसका क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। तो one zero nine degree twenty eight minute, इसका कितना है वन एट्टी डिग्री, इसका कितना है वन एट्टी डिग्री। तो अब चलो पिक्चर ड्रॉ करते हैं। तो फर्स्ट मैंने बोला डबल बॉन्ड नहीं है तो ट्रिपल बॉन्ड से स्टार्ट करो, ठीक है। मल्टीपल बॉन्ड से पहले स्टार्ट करना, अगर डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड दोनों रहे तो भी डबल बॉन्ड से स्टार्ट करना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ट्रिपल बॉन्ड, तो पहले से कार्बन और दो कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं। मैं पूछ ही नहीं दूंगा, पहले बता रहा हूँ, ठीक है। अगर इंटरेस्टेड हो तो आप दे देना, कोई दिक्कत नहीं है। डबल बॉन्ड फॉर्म कर रहा हूँ मैं, कर लिया डबल बॉन्ड फॉर्म, ऐसे जोड़ दिया इसको, इन दोनों को। अब ट्रिपल बॉन्ड देखो, ये सिस्टम फर्स्ट एक बॉन्ड इसके साथ 90 डिग्री एंगल पे है सेम प्लेन में। अब ट्रिपल बॉन्ड फॉर्म करना है, मतलब हम इसके साथ इन दोनों, ये जो दोनों है इसके साथ एक और पाई बॉन्ड को जोड़ना है और 90 डिग्री एंगल पे, ताकि इस यहाँ पे नहीं, इन दोनों के साथ, ताकि वो 90 डिग्री एंगल करे। That means अगर मान लो इस ये जो कार्बन एटम इसके पीछे, स्क्रीन के पीछे घुस जाओ, या फिर जहाँ पे मोबाइल स्क्रीन देख रहे हो ना पीछे घुस जाओ और एकदम स्क्रीन के ऑपोजिट वे में ऊपर लेके आओ, ठीक है, थ्री डायमेंशन में मुंह की तरफ लेके आओ अपने। फिर देखो एक और बॉन्ड आ रहा है ना, एक और लोब आ रहा है, तो उसको मैं घुसा तो नहीं सकता ऑफकोर्स, तो उसको मैं थोड़ा टेढ़ा करके लिख रहा हूँ, ठीक है, मतलब इस तरीके से कलर चेंज करके, ओके, और इस तरीके से हमेशा याद रखना, जब आप पाई बॉन्ड को ड्रॉ करोगे ना, तो जो जो पाई बॉन्ड के पाई बॉन्ड ड्रॉ करोगे और ओवरलैप करवाना है वो पैरेलल होना चाहिए। लिख के देता हूँ मैं, पाई के pi bond overlapping should be parallel, color change, इस पॉइंट को याद रखना, हमेशा पैरेलल होना चाहिए, ठीक है। आप एक बॉन्ड इस तरीके से दे रहे हो, इस तरीके से, दूसरा इस तरीके से दोगे, फिर ओवरलैप करोगे, नो दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल। समझ में आया? फर्स्ट ये वाला हो रहा है, फिर ये वाला, और इन दोनों के साथ 90 डिग्री एंगल पे तीसरा वाला जो स्क्रीन के पीछे घुस रहा है और सामने आ रहा है, ठीक है। थ्री डायमेंशन में आइडिया लगाओ, थोड़ा आ, आ जाएगा। तो एवरी टाइम 90 डिग्री एंगल हमें अ, रखना है, ओके। तो हमारा ट्रिपल बॉन्ड फॉर्म हो गया, मतलब ये पार्ट हमारा हो गया। अब इसके साथ कार्बन के साथ हाइड्रोजन है, तो कितने एंगल में 180, मतलब सीधा, ये जो मेन फ्रेमवर्क है ना, ये इस फ्रेमवर्क के साथ सीधा, दैट मीन्स यहाँ पे सिंपल है बहुत, ये कार्बन का है, ये हाइड्रोजन का है, हो गया ओवरलैप। सिमिलरली देखो, इस कार्बन एटम के साथ कुछ भी अटैच नहीं है, डायरेक्टली ये अटैच्ड है, ये वाला ग्रुप, तो कितने एंगल पे इसका हाइब्रिडेशन एस पी है, मतलब इसके सराउंडिंग 180, तो मेन फ्रेमवर्क ये है, तो इसके साथ 180 मतलब यहाँ पे ही आएगा एक और बॉन्ड। चलो ड्रॉ कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे कौन सा एटम है, कार्बन एटम है, मतलब टू पी पी ओवरलैप होगा, हाइड्रोजन का एस पी नहीं। तो कार्बन एटम है, इसका पी ऑर्बिटल ड्रॉ करके ओवरलैपिंग कर दिया। अब इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन कितना है, एस पी थ्री, तो मतलब one hundred, one zero nine point two, nine degree two twenty eight minute. चलो ड्रॉ कर लेता हूँ फिर इस तरीके से देखे, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन। देखो इंटरेस्टिंग है ना, है ना इंटरेस्टिंग। तो ये मॉलिक्यूल एक्चुअली में इस तरीके से रहता है, ठीक है, समझ में आ रहा है कुछ? तो यही है इस तरीके, इसको बोलते हैं Orbital Picture. मॉलिक्यूल को हम एक्चुअली दिखते कैसे, देखते कैसे, वही डिपेंड करता है, ठीक है। चलो मैं और कुछ समझाऊँ क्या, एग्जाम्पल दे दूँ क्या और एक दो? चलो लास्ट एग्जाम्पल थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर लेता हूँ और दे देता हूँ। ओके चलो किसका लो, किसका लो, चलो बेंजीन का लेते हैं हम, बेंजीन का एग्जाम्पल लेते हैं। चलो बहुत कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल होगा फिर, अगर ये समझ लिया ना बेंजीन का एग्जाम्पल, कोई भी एग्जाम्पल आपसे रोका नहीं, कोई रोक नहीं सकता आपको इसको समझने में। एक दो तीन, ठीक है, मैंने इस तरीके से लिखा, मैंने इस तरीके से नहीं लिखा, ठीक है, इस तरीके से लिखता तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता ड्रॉ करना, तो मैंने इस तरीके से लिखा इसलिए ताकि आपको इजीली समझा पाऊँ, सॉरी। चलो अब बेंजीन रिंग को ड्रॉ करते वक्त पहले क्या करना है, हमें तोड़ना है पूरा एज यूजुअल, तो इसको मैं तोड़ लेता हूँ पहले। तो यहाँ पे हाइड्रोजन एटम होता है हर जगह, है ना, तो हाइड्रोजन एटम दे देता हूँ, दे दिया। अब देखो, सॉरी इस तरीके से नहीं होगा ये, carbon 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 और कार्बन, सिंगल बॉन्ड पहले दे दिया मैंने पूरा। अब यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, एक दो तीन चार पाँच छः। ओके, पूरा हो गया। अब जब इसको मैंने ड्रॉ कर लिया, अब चलो इसका Orbital Picture लेते हैं। उससे पहले हाइब्रिडेशन निकालना है। देखो इसका हाइब्रिडेशन कितना है, sp2, क्योंकि वन टू थ्री, पाई को नहीं लेना, थ्री मतलब sp2। इस तरीके से अगर देखोगे हर किसी का, इसका sp2 होगा, इसका भी sp2 होगा, इसका भी sp2 होगा, इसका भी sp2 होगा और फाइनली इसका भी sp2 ही होगा। हर एक कार्बन एटम के sp2 होगा। That means her time कितना एंगल्स होंगे, 120 डिग्री। हमें ये मेंटेन करना है हमेशा हर एक बॉन्ड के साथ, इस कार्बन के साथ, इस कार्बन के साथ जो भी अटैच रहेगा हमेशा हमें 120 डिग्री एंगल मेंटेन रखना है, विथ पाई बॉन्ड भी ड्रॉ करना है। अब समझ रहे हो कितना मुश्किल होगा पिक्चर, है ना। चलो मुश्किल किस काम की, मुश्किल मुश्किल कुछ नहीं होता, बस तरीका आना चाहिए। चलो फिर पहले मैं डबल बॉन्ड स्टार्ट करूंगा, तो मैं इस डबल बॉन्ड से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। C C C, single bond हो गया, कुछ ही नहीं दूंगा मैं, पहले बता दिया मैंने। अब पाई बॉन्ड ड्रॉ करना है, ओके, जोड़ देते हैं पाई बॉन्ड, पैरेलल रखना है, याद रहे। हो गया हमारा ये, ये वाला पार्ट हो गया। अब इसके साथ हाइड्रोजन जोड़ना है, हाइड्रोजन इसको बाद में जोड़ रहा हूँ मैं, ठीक है, थोड़ी देर इसको ऐड कर लेते हैं और दो कार्बन को, तो उसको दूसरा कलर चूज करता हूँ ताकि इजीली समझ में आए सब कुछ। ये कार्बन, ये कार्बन, सिमिलरली ये कार्बन, यहाँ पे कार्बन देखें, ये कार्बन कर लिया ओवरलैप मैंने। चलो इसको ओवरलैपिंग करके दिया, ओके। चलो अब ये वाला भी ड्रॉ हो गया, ये यहाँ तक हो गया। अब फिर से डबल वन दो करना है, ओके। चलो कर लेते हैं। 120 एंगल देखो, तो 120 डिग्री एंगल मेंटेन कर रहा हूँ मैं, इस तरीके का फिर इस तरीके का, है ना, 120 डिग्री एंगल। यहाँ पे भी देखो एंगल मेंटेन कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो अब चलो आ जाओ, दूसरा कलर फिर से यूज़ करता हूँ मैं। अब इस तरीके से जाना है मुझे, इस तरीके से, ठीक है, ताकि इस तरीके से जाऊँगा तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे इस तरीके से, ताकि 120 डिग्री एंगल मेंटेन हो। तो फिर से इस तरीके से आऊँगा मैं, सी जा रहा हूँ और इस तरफ भी सी आ गया मैं। फाइनली इसको जोड़ देते हैं, इसको फाइनली पाई बॉन्ड को मैं ड्रॉ करता हूँ थोड़ी देर बाद, मतलब सिंगल बॉन्ड फॉर्म कर लिया मैंने हर जगह, कर लिया ना। देखो पूरा रिंग बन गया हमारा। अब यहाँ पे मुझे पाई बॉन्ड को जोड़ना है, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड को जोड़ना है, तो पाई बॉन्ड पैरेलल होना चाहिए। तो देखो इसको मैं थोड़ा सा टेढ़ा करके करूँगा, टेढ़ा करके ड्रॉ करूँगा। उसके लिए मैं ब्लू ग्रीन यूज़ करता हूँ। टेढ़ा मतलब देखो इस तरीके का है ना, ये इस तरीके का, तो सिस्टम टेढ़ा मतलब इस तरीके से हम करेंगे और इसको इस तरीके से, है ना, तो पैरेलल रहेगा फिर इस तरीके से, इस तरीके से और इस तरीके से, इस तरीके से, ओके। चलो फिर इस तरीके का ये ड्रॉ हो गया, इस तरीके का ये ड्रॉ हो गया, तो ये जोड़ दिया मैंने और सिमिलरली ये भी जोड़ दिया मैंने। सॉरी ये लास्ट वाला पैरेलल नहीं हुआ, सॉरी पैरेलल नहीं हो रहा। चलो इसको पहले ड्रॉ कर लेते हैं। अब हो गया लिटिल बिट पैरेलल, कर दिया ड्रॉ, हो गया ना। देखो अब फिर मैं अभी पूरा दिखा देता हूँ। Double bond, double bond, double bond, double bond, double bond, double bond, आ गया तीन डबल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड भी पूरा रिंग कंप्लीट हो चुका है हमारा, बस हाइड्रोजन पुट करना है। देखो एंगल देखना हमेशा 120 डिग्री मेंटेन किया मैंने, ठीक है। अब हाइड्रोजन कैसे पुट करना है, चलो इस तरीके से देखो, फर्स्ट हाइड्रोजन इस तरीके से, इस तरीके से 120, 120, 120, 120, राइट, हमेशा 120 है, तो सेम है ये और ये सेम ही है लगभग। तो हाइड्रोजन को मैं फर्स्ट हाइड्रोजन यहाँ पे देता हूँ ये वाला, सेकेंड हाइड्रोजन मैं यहाँ पे देता हूँ ये वाला, थर्ड को मैं सीधा देता हूँ ये वाला, फोर्थ को मैं एंगल करके देता हूँ ये वाला, फिफ्थ को इस तरीके से और सिक्स्थ को फिर से सेम लाइन में। देखो आप बताओ ये टफ थोड़ी है ये सिस्टम। ये हम हो गया हमारा बेंजीन का Orbital Picture. तो मैं हाथ हैंड को पकड़ के सिखा रहा हूँ आपको ताकि हर एक चीज़ आप सीख जाओ, ठीक है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो मैं एक काम करो, मेरे Study Material में जाओ और उसमें देखो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो अगर आपको नहीं करना, अगर आपको यहाँ पे ही करना है तो एक काम करो, थोड़ी देर वेट करो, मैं एक काम कर रहा हूँ, दो चार अब दे, आपको दे रहा हूँ, तो आपको एज ए असाइनमेंट, ठीक है। तो वेट करो, बस लिख के दे रहा हूँ मैं। चलो मैं असाइनमेंट दे ही देता हूँ आपको अभी, इसको वीडियो को पॉज करके अभी करो, ठीक है। चलो मैं इसको देता हूँ, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, नंबर वन देता हूँ ऐसे, ठीक है। याद रखना इसके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसको लोन पेयर इलेक्ट्रॉन मतलब एक बॉन्ड ही लेना, ओके, याद रहे। तो मतलब चलो मैं इसको करके दिखाता हूँ थोड़ी देर में, ठीक है। नंबर टू करो ये वाला, ये कीटिन का है। नंबर थ्री करो, बेंजीन रिंग ही दूंगा मैं, इतना मेहनत से मैंने करा, आपको भी करना है। C H double one C H two styrene. चलिए ये तीनों तीनों आपको मैं दे रहा हूँ, ठीक है, तीनों करना। और फर्स्ट वाला मैं थोड़ा हिंट दे रहा हूँ आपको, देखो फर्स्ट वाला जो होगा मैं हिंट दे रहा हूँ थोड़ा सा। आ, यहाँ पे ये सी एच ठीक इस तरीके का होगा, मैं पिक्चर नहीं दिखाऊंगा, ठीक है, बस मैं थोड़ा ड्रॉ करूँगा। और ये जो होगा ट्रिपल बॉन्ड तब कर सकते हो, वन टू थ्री, वो मैं नहीं दिखाऊंगा। और चौथे को ऐसे ऐड कर देना, क्योंकि इस कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा, एस पी हाइब्रिडेशन होगा। और अगर एस पी हाइब्रिडेशन होगा एंगल कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। तो पाई बॉन्ड मतलब क्या मैंने क्या बोला था, एस पी क्यों होगा, देखो यहाँ पे एक बॉन्ड सिग्मा, और ये लोन पेयर को सिग्मा बॉन्ड कंसीडर करना है, दो, one two S P, right, clear. तो यहाँ पे ऑक्सीजन के ऊपर दो दो लोन पेयर है तो मैं दिखा नहीं रहा हूँ, ठीक है, दो लोन पेयर कंसीडर करना, one two three, S P two hybridisation होगा ऑक्सीजन का, राइट, याद रहे। तो लोन पेयर को इस तरीके से देना और यहाँ पे लोन पेयर को वन ट्वेंटी एंगल पे देना, समझ में आया? चलो खुद से करना, नहीं तो Study Material में है सारे, वहाँ से देख लो पूरा डिटेल्स में। अब देखो पूरा हो गया, और नहीं तो मुझे व्हाट्सअप करो, मैं सॉल्व करके भेज दूंगा आपको अगर कोई दिक्कत हो रही है, होनी नहीं चाहिए वैसे भी। ओके चलो डन, असाइनमेंट करके फिर नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो मैं अब, मैंने आपको पूरा Orbital Picture समझा दिया। अब मैं आऊँगा फिर से हाइपर कंजुगेशन में, ठीक है। चलो फिर आ जाता हूँ हाइपर कंजुगेशन में वापस, हाइपर कंजुगेशन में।